लो आ गया हूं दोस्तों फिर से आप लोगों के सामने एक टॉपिक पे हम लोग बातचीत करने जा रहे हैं। रिसेंटली आपको पता होगा कि UN की एक बॉडी है जो कि एनवायरनमेंट के लिए काम करती है, उसके एंबेसडर बनाए गए थे रणदीप हुड्डा और उस पद से इनको हटा दिया गया है। क्यों हटाया गया? क्योंकि मायावती के ऊपर वर्ष 2012 में इन्होंने एक joke किया था और वो joke ही अब मीडिया हाउसेस के अंदर काफी ज्यादा वो पब्लिश होने लगा, ट्विटर पर वो ट्रेंड करने लगा और ये बात पहुंच गई UN तक, और UN तक बात पहुंचने के बाद फिर इनको अपने पद से रिमूव कर दिया गया। तो हम लोग जानेंगे कि क्या रणदीप हुड्डा पर कोई कार्रवाई की जा सकती है और यदि की जा सकती है तो कितने साल की सजा और इस पर सीआरपीसी और आईपीसी क्या कहती है वो भी हम लोग जानेंगे। तो रिसेंटली आपको पता होगा कि न्यूज के अंदर ये पब्लिश हुआ कि रणदीप हुड्डा को फरवरी 2020 में 3 साल के लिए एंबेसडर बनाया गया था convention for the conservation of migratory species of wild animal, लेकिन अब जो है इनको अपने पद से हटा दिया गया है। हुआ क्या है कि रिसेंटली जो एक्स सीएम है यूपी की और वर्तमान में बहुजन समाज पार्टी की चीफ है मायावती, उनको लेकर इन्होंने एक joke किया था 2012 में किया, लेकिन वो अब काफी ट्रेंड होने लगा जिसके कारण इनको अपने पद से हटा दिया गया। StudyGlows आप लोगों के लिए बहुत ही बेहतरीन कंटेंट लेके आता है। Knowledge is power, ये हमारी टैगलाइन है। तो ऐप हमारी लॉन्च हो चुकी है, जाइए आप लोग उसे डाउनलोड कीजिए, काफी जबरदस्त उसका इंटरफेस है और बहुत ही बेहतरीन कोर्सेज जो हैं वो वहां पे अपलोड किए गए हैं। देखिए ये एक ऑफिशियल वेबसाइट है उस संस्था की जो कि काम करती है प्रवासी पक्षियों के लिए, जो भी जीव हैं वाइल्ड एनिमल्स हैं उनके लिए काम करती है। लेकिन अभी उसकी साइट पर आप लोग जाके देखेंगे तो वहां पर ये प्रेस रिलीज की जा चुकी है कि रणदीप हुड्डा को अपने पद से हटा दिया गया है और सबसे पहली न्यूज ही आपको ये देखने को मिल जाएगी। और नीचे सबसे लास्ट लाइन में आप लोग देख सकते हैं, mister Hooda no longer serves as a CMS ambassador. तो सोच के देखिए कि यदि इंटरनेशनल लेवल पर ऐसी कोई बात यदि किसी संस्था की प्रेस के अंदर रिलीज होने लग जाती है तो आप सोच के देखिए कि क्या वो बात कहां तक पहुंच सकती है। तो ये जो संस्था है वो काम करती है कई जो वाइल्ड एनिमल्स हैं उनके लिए काम करती है, मैमल्स के लिए काम करती है, रेप्टाइल्स के लिए काम करती है और इसके जो हेडक्वार्टर्स हैं वो जर्मनी के बॉन में स्थित हैं। 1 नवंबर उन्नीस सौ तिरासी से इसने काम करना शुरू किया। तो चलिए देखते हैं इसके बारे में कि इसकी जो मीटिंग है, मतलब कॉप 13 की जो मीटिंग थी वो 2020 में 15 से 22 फरवरी के बीच गांधीनगर गुजरात के अंदर कंडक्ट करवाई गई थी और इसी मीटिंग के अंदर रणदीप हुड्डा को एज ए एम्बेसडर अपॉइंट किया गया था।
फरवरी 2020 में तीन साल के लिए। काफी रेस्पॉन्सिबल वाली ये जॉब थी। जो भी ये नियुक्त किए जाते हैं इस पद पर तो इस, इनके ऊपर काफी रेस्पॉन्सिबिलिटी रहती है, क्योंकि इनकी छवि इतनी ज्यादा बड़ी रहती है कि इनको लोग फॉलो करते हैं। और यदि इनके द्वारा ही ऐसा कोई joke किया जाएगा, कोई कमेंट किया जाएगा, तो सोसाइटी के ऊपर इनका नेगेटिव इंपैक्ट पड़ता है। लेकिन ये बात जो है वो 2012 की है, नौ साल पुरानी बात है, और इन्होंने एक joke किया था जातिवाद को लेकर। क्या वो joke था? देखिए, इन्होंने एक अपने वहां पे जो कलीग है उनकी तरफ इशारा करते हुए joke सुनाया था कि मायावती एक बार सड़क से गुजर रही थी तो उनके साथ में दो बच्चे और भी साथ में थे। तो एक व्यक्ति के द्वारा ये पूछा गया कि क्या ये दोनों जुड़वा बच्चे हैं? तो मायावती ने कहा कि नहीं, ये दोनों दोनों जुड़वा नहीं है, एक चार साल का है और एक आठ साल का है। और इसके बाद में रणदीप हुड्डा ने जो कमेंट किया वो काफी कंट्रोवर्शियल हो गया। तो देखिए, चाहे मायावती हो या कोई और महिला हो, किसी के रंग रूप को लेकर, किसी की जाति को लेकर कोई भी मजाक जो है वो नहीं किया जा सकता, कोई भी कमेंट जो है वो नहीं कर सकते। इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन भी इसके बारे में बात करता है, आर्टिकल नंबर 17 है, आर्टिकल 14 है, आर्टिकल 21 है, कई जगह इसका जिक्र है कि कोई भी भेदभाव जो है वो नहीं किया जाना चाहिए। लेकिन ये केवल 43 सेकंड्स की क्लिप है जिसको आप लोग जाकर देख भी सकते हैं, 2012 की है, काफी पुरानी है, और ये ट्विटर के ऊपर काफी ज्यादा ट्रेंड करने लगा, अरेस्ट रणदीप हुड्डा। लेकिन क्या ये बात जो है ये इस हद तक पहुंच सकती है कि रणदीप हुड्डा को सजा मिल सके? बिल्कुल मिल सकती है। आईपीसी की धारा 509 है जिसके तहत तीन साल की सजा इनको मिल सकती है और इनके ऊपर एफआईआर जो है वो भी दर्ज हो सकती है। लेकिन ये देखना पड़ेगा कि इनके द्वारा जो बयान दिया गया वो तीन साल पुराना है या फिर तीन साल के अंदर ही दिया गया है। यदि वो तीन साल के अंदर दिया गया है तो सीआरपीसी के तहत इनके ऊपर मामला दर्ज किया जाएगा और यदि तीन साल के पुराना है तो फिर इनके ऊपर कोई भी कार्रवाई नहीं की जाएगी। कानून तो यही कहता है। लेकिन अब जो है इस स्थिति के अंदर ये तो मामला 2012 का था, तो फिर क्या कार्रवाई हो सकती है? देखिए, इस परिस्थिति में कोई कार्रवाई जो है वो सीआरपीसी के तहत तो नहीं हो सकती, लेकिन इनको माफी मांगनी चाहिए और जो भी इनके द्वारा क्लेरिफिकेशन है वो देना चाहिए। तो ये काफी गलत हुआ है। तो मैं भी जो है इस चीज के फेवर में हूं कि ये इनको ये joke जो है वो इंटरनेशनल लेवल पर नहीं करना चाहिए था। तो चलिए नेक्स्ट टॉपिक में हम लोग मिलेंगे। STUDY GLOWS आप लोग के लिए बहुत ही बेहतरीन कंटेंट लाता रहेगा। Knowledge is power, ये हमारी टैगलाइन है।